जिस प्रकार से किसी घोड़े को संतुलित करने के लिए लगाम की ज़रूरत होती है, या फिर किसी बैल को संतुलित करने के लिए नाथ की ज़रूरत पड़ती है, या फिर किसी हाथी को संतुलित करने के लिए अंकुश की ज़रूरत पड़ती है, ठीक उसी प्रकार हम मनुष्यों को भी अपने मन मस्तिष्क को या फिर अपनी सोच को, अपनी विचारधारा को, अपनी मानसिकता को या अपने द्वारा किए जा रहे कर्मों को, क्रियाकलापों को, गतिविधियों को या शरीर के द्वारा हो रहे प्रत्येक कर्म को संतुलित करने के लिए ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम अपने ज्ञान को जागृत कर लें, अंतर मन का ज्ञान प्रस्फुटित हो जाए, यह भौतिकता की चकाचौंध का जाला छट कर नष्ट हो जाए, तो यह हमारे चारों ओर फैला हुआ अंधियारा, अज्ञान रूपी तिमिर सब समाप्त हो जाएगा और हम खुद को उस प्रकार से संतुलित और समन्वित कर पाएँगे, उस रूप में स्वयं के क्रियाकलापों को संतुलित और समन्वित कर पाएँगे जिस रूप में हमारे द्वारा हो रहे प्रत्येक क्रियाकलाप और कार्य या हमारी मानसिकता, सोच या विचारधारा सब समन्वित हो, संतुलन में हो या फिर अद्भुत अद्वितीय हो। इस मानव सभ्यता के कल्याण के लिए या फिर प्रत्येक जीव के कल्याण के लिए, इसके साथ-साथ इस पूरी सृष्टि या ब्रह्मांड या वातावरण या पर्यावरण के लिए भी लाभकारी हो, फायदेमंद हो।
और इस फायदेमंद रूपी स्थिति से हम दुनिया को कुछ दे सकें। इस दुनिया से पा लेना आसान है, कुछ भी हासिल कर लेना आसान है, परंतु इस दुनिया को कुछ देना, इस लायक बन पाना, ये तो ज्ञान की प्राप्ति के उपरांत ही संभव है। यदि हम इस दुनिया को कुछ दे पाए तो हमारा जन्म सार्थक हो जाएगा, हमारा जीवन सफल हो जाएगा। और यदि केवल और केवल दुनिया से लेते ही पूरा जीवन बीत जाए, परमार्थ के कार्य न कर सकें, सत्कर्मों को न कर सकें, सद्गुणों और सदचरित्रों से स्वयं को अलंकृत न कर सकें, सदराहों की ओर बढ़कर सदचरित्रों से ओतप्रोत होकर आगे न बढ़ सके, तो फिर इस जीवन का लाभ ही क्या होगा। जब तक सब कुछ ज्ञान के सहारे पर संतुलित नहीं हो जाता, तब तक हमारे सभी उद्देश्य अधूरे हैं।